नमस्कार, Day and Night News के hindi बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं दीपिका गुलाटी और खबरों की शुरुआत करते हैं खास खबरों से। डेरा प्रमुख गुरमीत राम रहीम की फिल्म आज रिलीज हो गई है। किसी तरह की कोई हिंसा या वारदात ना हो, इसके लिए पुलिस ने पुख्ता इंतजाम कर दिए हैं। राम रहीम की फिल्म को लेकर विरोध को देखते हुए Punjab haryana की राजधानी Chandigarh में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। Chandigarh शहर के सबसे बड़े मॉल में भी इस फिल्म की रिलीज को देखते हुए सुरक्षा बढ़ाई गई है। बाबा की फिल्म को लेकर लोगों और उनके समर्थकों में काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है। खासकर सिनेमाघरों में आज काफ़ी भीड़ देखी जा रही है। लोग सिनेमाघरों के बाहर बाबा के नारे भी लगा रहे हैं।
आज बाबा गुरमीत राम रहीम की फिल्म जो है Chandigarh में रिलीज़ हो गई है। हालांकि सेंसर बोर्ड ने जो है इसकी अनुमति अ, दे दी थी, उसके बाद जो है आज ये फिल्म जो है रिलीज़ हर जगह हो गई है। Chandigarh के सेंट्रल मॉल में हम यहाँ पर खड़े हैं। जिस तरह से आप देख सकते हैं कि काफ़ी लंबी कतारें यहाँ पे समर्थकों की जो है अ, लग गई है। सुबह से ही यहाँ पर लाइनें जो है अ, समर्थकों की लगी गई हैं। उसके साथ साथ टी शर्टें भी इन्होंने जो है बाबा गुरमीत राम रहीम के जो टी शर्ट्स आप देख सकते हैं कि इन्होंने खुद जो समर्थक है उन्होंने टी शर्ट जो है वो पहन रखी है। आप देख सकते हैं काफ़ी उत्साह जो है यहाँ पर मैसेंजर ऑफ गॉड को लेते हुए जो है यहाँ पर बाबा गुरमीत राम रहीम के अ, यहाँ पे उनको काफ़ी नारे लगाए जा रहे हैं कि मैसेंजर ऑफ गॉड, जो द मैसेंजर ऑफ गॉड के नारे लगा रहे हैं, क्योंकि जो समर्थक हैं उनमें काफ़ी जो है उत्साह का माहौल देखा जा रहा है। जिस तरह से आप देख सकते हैं कि काफ़ी यहाँ पे नारे लगाए जा रहे हैं। एमएसजी बाबा गुरमीत राम रहीम के समर्थक सुबह से ही यहाँ पर जो है आकर खड़े हुए हैं और काफ़ी भारी संख्या में जो है यहाँ पर अ, आए हैं। अगर हम उनसे बात करें, हम बात करते हैं उनके समर्थक से, आज आपकी फिल्म रिलीज़ हो रही है, आपके बाबा की फिल्म रिलीज़ हो रही है, क्या कहेंगे आप?
हमारे तो ये फिल्म पिछले महीने रिलीज होनी थी, ये तो बैन लगाया तो फिर हमारे खोला गया है, ठीक है ना। तो हमारे
काफ़ी काफ़ी विवादों में रही है ये फिल्म, क्या कहेंगे इस पे आप?
सर हमारे को बहुत यानी बहुत जल्दी से उड़ीक थी इस फिल्म की। हम बहुत ही अ, ब्याह यानी शादी की तरह इसकी वेट कर रहे थे। जिस तरह के घर में शादी होती है उसी तरह हम इसकी वेट कर रहे थे फिल्म की। तो
अगर बात करें, अगर बात करें सिख संगठन जो है और भी संगठन जो है इसका विरोध करते नजर आ रहे हैं, तो क्या आप क्या कहेंगे इसमें?
वो वैसे विरोध कर रहे हैं, उन्होंने आके देखे ना इसको, इसमें क्या है, किस चीज़ के लिए ये बनाई है, नशा मुक्त है, वैसे बना मुक्त करना है इसमें। ये गुरुजी ने जो बनाई दुनिया को सुधारने के लिए बनाई है, बहुत बढ़िया जो इसमें है, नशा मुक्त है ये, इसमें कोई ऐसी कैसी बात नहीं है। और हमको इतनी खुशी है आज, इतनी खुशी है, अपने बेटे की शादी की भी खुशी नहीं इतनी होती जितनी इस फिल्म की है।
लेकिन जो सिख संगठन है उनका साफ तौर पे कहना है कि बाबा गुरमीत राम रहीम ने जो है इसमें भगवान की जो है भूमिका निभाने की कोशिश करी है।
इसमें कोई ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं, हम भी सिख संगठन में हैं, यहीं पैदा हुए हैं, सिख हैं खुद, ऐसा तो विरोध वाली बात है ही नहीं। वो आके देखें बस, उसके बाद जो मर्जी करें वो।
तो बिल्कुल जिस तरह से साफ तौर पे इनके समर्थकों का कहना है कि यहाँ पर जो है बाबा की जो फिल्म है उसमें ऐसा कुछ नहीं है और काफ़ी जो उत्साह देखने को मिल रहा है, काफ़ी संख्या में जो है यहाँ पे लेडीज़ भी पहुँची हैं, काफ़ी संख्या में यहाँ पे राम रहीम के जो समर्थक हैं, बच्चे से लेकर बुजुर्ग से लेकर महिला से लेकर जो यहाँ पर पहुँचे हैं। आप देख सकते हैं कि काफ़ी उत्साह जो Chandigarh में भी जो है काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है। यहाँ पे लेडीज़ की जो है लंबी लंबी यहाँ पर कतारें लगी हैं। हालांकि Chandigarh पुलिस का भी यहाँ पर पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, किसी भी तरह का कोई हिंसक घटना ना हो उसके मद्देनज़र यहाँ पर इंतजाम किए गए हैं। Chandigarh पुलिस ने जो है महिला कांस्टेबल्स को यहाँ पर तैनात किया गया है। हालांकि बड़ी दूर दूर से यहाँ पर डेरा प्रमुख के जो है समर्थक आए हुए हैं। उसके, उसके बाद जो है किसी तरह के कोई हिंसक घटना ना हो, क्योंकि सिख संगठनों ने साफ तौर पे यहाँ पर चेतावनी दी थी कि यहाँ पर अगर फिल्म रिलीज़ होती है तो उसका जिम्मेदार जो है Chandigarh प्रशासन या Chandigarh पुलिस होगा। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी संख्या में यहाँ पर डेरा प्रमुख जो है समर्थक यहाँ पर पहुँचे हैं फिल्म को देखने के लिए। उत्साह जो है वो काफ़ी दिखाई दे रहा है। Chandigarh से कैमरामैन पंकज शर्मा के साथ Manoj Rathi, day night news.
जहाँ जहाँ पे पिक्चर रिलीज हुई है सभी जगह हमने इसकी डिप्लॉयमेंट प्रॉपर किया और हमने स्टाफ को सेंसिटाइज किया है कि भी किसी किस्म की किसी भी पार्ट के ऊपर कोई लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होनी चाहिए। बाकी लोग आए, पिक्चर देखे ना देखे वो उनकी मर्जी है, लेकिन हमने पूरी प्रोटेक्शन देनी है और लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है। नहीं, हमें, हमें उससे कुछ नहीं ना, कौन कहाँ से आ रहा है उसका हमारे से कोई लेना देना नहीं है। हमारा काम है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना और सिक्योरिटी करना। जो प्रिवेंटिव हम ले सकते थे, हमने जो अपने चारों तरफ से नाकेबंदी की है, वो सिर्फ किसी भी अनटूवर्ड इंसिडेंट को अवॉइड करने के लिए हमने अपना प्रिवेंटिव लिया है। बाकी पिक्चर देखने वालों से हमारा कुछ लेना देना नहीं है।
इसके नाम का विरोध नहीं हमारे को, इस पिक्चर पे विरोध है हमारे को, और हमने हमेशा इसका विरोध किया है। जिस दिन इसको सेंसर बोर्ड ने सर्टिफाई किया था उस दिन भी किया था, और पूरा सेंसर बोर्ड रिजाइन कर गया था। और आज दिल्ली में रजौरी गार्डन में जो मॉल है, today मॉल, वहाँ पे हमने प्रोटेस्ट रखा है सवेरे साढ़े ग्यारह बजे, और हम इसका प्रोटेस्ट करेंगे। haryana में भी प्रोटेस्ट हो रहे हैं, Punjab गवर्नमेंट ने इस पे बैन लगा दिया है, उत्तर प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में, सब जगह इसके ऊपर प्रोटेस्ट हो रहे हैं और गवर्नमेंट को इस पे बैन लगाना चाहिए।
वहीं एमएसडी करनाल में भी रिलीज हो गई है। हालांकि करनाल में दो सिनेमा घर हैं, लेकिन विरोध के चलते अभी तक दोनों सिनेमा संचालक फिल्म चलाने को तैयार नहीं है। एहतियात के तौर पर करनाल पुलिस पूरी तरह से अलर्ट है।
लंबे विवादों के बाद आखिरकार एमएसडी फिल्म आज रिलीज होगी, लेकिन अगर बात करें तो कड़ा सुरक्षा घेरा जो है हर जिले में जो है लगाया गया है haryana पुलिस की तरफ से। और इस समय हम खड़े हैं करनाल cm सिटी के एकमात्र पीवीआर सिनेमा घर के बाहर, जहां आप देख सकते हैं कि सिनेमा घर को जो है पुलिस छावनी में जो है यहाँ पर तब्दील कर दिया गया है। अगर बात करें तो करनाल में कुल दो सिनेमा घर हैं, एक नोवेल्टी सिनेमा घर और दूसरा ये पीवीआर सिनेमा घर है, जहां पर आप देख सकते हैं हालांकि प्रशासन ने कल धारा 144 लगा दी थी, जिसके चलते आप देख सकते हैं कि विशेष कमांडो बल जो है यहाँ पर तैनात किया गया है और दंगा नियंत्रण वाहन, जिसको आप देख सकते हैं कि जो किसी तरह की कोई अप्रिय घटना घटती है तो उसको जो है निपटा जा सके, तो वो भी यहाँ पर जो है सुपर मॉल के बाहर तैनात किया गया है। हालांकि सिख संगठनों ने कल ही जो है आह्वान कर दिया था कि अगर फिल्म जो है सिनेमाघर संचालक चलाते हैं तो उसके आर्थिक नुकसान के जिम्मेवार वह खुद होंगे। तो जिसके चलते फिलहाल अभी तक सिनेमाघर संचालक जो है ये साफ नहीं कर पा रहे हैं कि वे फिल्म को चलाएंगे या नहीं चलाएंगे। तो लेकिन इतना जरूर है कि प्रशासन ने एहतियात के तौर पर पूरी सुरक्षा का घेरा बना रखा है सभी सिनेमाघरों के बाहर और प्रशासन पूरी तरह से तैयार है। Kamal Midha, day and night news, Karnal.
Dera Sacha Sauda प्रमुख की film messenger of God release हो गई है। सिरसा के सिनेमाघरों में भारी पुलिस बल की मौजूदगी में फिल्म को रिलीज कर दिया गया है। सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट पर पहला शो शुरू किया गया, जो कि हाउसफुल था और फिल्म देखने आए डेरा श्रद्धालुओं में काफी उत्साह देखने को मिला। फिल्म की रिलीज को लेकर भारी पुलिस बल भी तैनात किया गया है। थिएटर मालिक के अनुसार आने वाले सात दिनों तक हाउसफुल रहेगा। वहीं फिल्म के विरोध के चलते जिला प्रशासन ने थिएटर के आसपास के क्षेत्र में धारा 144 लगाई हुई है।
मॉर्निंग से लेकर शाम तक सारे शो हैं और ऑलमोस्ट लगभग Full हैं। तो यहाँ पे टिकट तो अवेलेबल है ही नहीं, तो लोग जितने भी दर्शक हैं वो अपने जो बाहर काउंटर बने हुए हैं वहाँ से एडवांस में बुक करा के आ रहे हैं।
मुझे इतनी एक्साइटमेंट है कि मैं बता ही नहीं सकती। मैं बता रही हूँ ना कि पूरी रात सोई नहीं हूँ एक्साइटमेंट।
लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हुए हैं। अब हम किसी से भी बात करते हैं तो वो सब यही कहते हैं कि हम इस मूवी को देखना चाहते हैं। पहले जो लोग ये कह रहे थे कि मूवी में क्या होगा, मूवी में क्या है, वो अब ये कहते हैं कि हम देखना चाहते हैं कि ऐसा क्या है कि मूवी इतने विवादों में रही है। तो आज सभी इस मूवी को देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है।
कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए संपूर्ण तैयारियां की गई हैं और पुलिस के व्यापक प्रबंध किए गए हैं। नहीं, वो ड्यूटी आप देख पा रहे हो, जितनी ज़रूरी है इतनी फोर्स अवेलेबल करवाई गई है और हर प्रकार की निगरानी चारों तरफ से रखी जा रही है शांति बनाए रखने के लिए।
उधर जींद में भी बाबा राम रहीम की फिल्म द मैसेंजर रिलीज हो गई है। इनेलो और अन्य संगठनों के विरोध को देखते हुए कड़ी पुलिस सुरक्षा के बीच फिल्म का पहला शो शुरू किया गया। आपको बता दें कि फिल्म के विरोध के चलते प्रशासन ने शहर में धारा 144 लगाई है।
सख्त आदेश धारा एक सौ चौवालीस दंड प्रक्रिया सहायता लागू है। जो भी इस फिल्म का विरोध करेगा उसके खिलाफ कानून के अनुसार सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। M S G messenger message of God पहले ही एडवांस बुकिंग है।
वहीं जम्मू में इस फिल्म को लेकर सिनेमाघरों में दिखाए जाने पर सिख धर्म के लोगों ने अपना रोष जताया है। उन्होंने कहा है कि यह फिल्म सिख धर्म के खिलाफ है और इस पर रोक लगाई जाए। आपको बता दें कि इस फिल्म को लेकर कई धार्मिक संगठनों ने ऐतराज जताया था।
मैसेंजर ऑफ गॉड ये हम कभी भी रिलीज नहीं होने देंगे। इसमें उसने पंथ विरोधी, सिख पंथ के विरोधी, हिंदू धर्म के विरोध में, मुसलमान धर्म के विरोध में इसने प्रदर्शन अपने आप को भगवान साबित किया हुआ है। ये हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर ये फिल्म जम्मू में रिलीज होती है तो इसके लिए ये गवर्नमेंट जिम्मेवार होगी। जो हालात बनते हैं इसके लिए गवर्नमेंट जिम्मेवार होगी। हमें मत कहना, हम गवर्नर साहब से अपील करते हैं कि फौरन इस फिल्म के जो पोस्टर लगे शहर में हटाए जाएं। अगर नहीं हटाएंगे हम सिख नौजवान खुद जाके पोस्टर हटाएंगे और जलाएंगे। इसके लिए अगर हमें कुछ भी कहीं तक भी कुर्बानी करनी पड़े हम इसके लिए तैयार बैठे हैं।
जम्मू कश्मीर में अब सरकार बनाने की कवायद फिर थोड़ी तेज होती दिख रही है। इस सिलसिले में आज जम्मू में भाजपा की बैठक हुई। माना जा रहा है कि अगले कुछ ही दिनों में भाजपा पीडीपी की साझा सरकार मुफ्ती मोहम्मद सईद के नेतृत्व में सत्ता संभाल सकती है। दोनों दलों के बीच सरकार के गठन के लिए पर्दे के पीछे जारी औपचारिक बातचीत में न्यूनतम साझा कार्यक्रम पर सहमति बन गई है। ऐसे में अब कभी भी सरकार के गठन का ऐलान हो सकता है। सूत्रों के अनुसार दोनों दलों ने अंतिम और निर्णायक बातचीत के लिए अपने अपने पैनल भी बना लिए हैं। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि संभवतः सतारह फरवरी को सरकार का गठन हो जाएगा। लेकिन सभी शर्तों को अंतिम रूप देने और राज्यपाल एन एन वोहरा के समक्ष सरकार बनाने का दावा पेश करने से पहले पीडीपी संरक्षक मुफ्ती मोहम्मद सईद की नई दिल्ली में प्रधानमंत्री narendra modi से मुलाकात होगी।
आज कोर ग्रुप की बैठक थी और कोर ग्रुप के आ, सभी लोग हम मिले और क्योंकि जो जम्मू कश्मीर लेजिस्लेटिव काउंसिल की जो इलेक्शंस हैं इसके बारे में चर्चा हुई और पैनल बने हैं। अलग अलग लोगों ने अपना इच्छा प्रकट की थी कि हम इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। सभी नामों के ऊपर चर्चा हुई और उन नामों के ऊपर एक पैनल बना है जिस पैनल को अल्टीमेटली उसको जो है दिल्ली भेजा जाएगा और हमारा जो केंद्रीय जो चुनाव समिति है उसके ऊपर उस पर मोहर लगेगी, जिस पर मोहर लगेगी वो इलेक्शन लड़ेंगे। अनौपचारिक बातचीत तो जैसे आया है, पेपर्स में भी आया है, वो तो चल रही है डिफरेंट लेवल के ऊपर, लेकिन औपचारिक बात जो है उसकी तिथि और स्थान और कौन लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे ये हमारा केंद्रीय नेतृत्व ही तय करेगा और जब भी वो तय करेगा आ, तभी आगे बातें बढ़ेंगी। लेकिन इतना हम कह सकते हैं कि आने वाले वक्त में एक जम्मू कश्मीर स्थायी सरकार मिले आ, जो डिलीवर कर सके और जो ट्रांसपेरेंट हो और लोगों की इच्छा और आकांक्षा के ऊपर, जम्मू कश्मीर के लोगों की इच्छा और आकांक्षा पर उतरे, इस प्रकार की सरकार बने।
बहुत ही विचित्र बात है। एक तरफ तो वो पार्टी है जो कहती है कि धारा 370 आ, को बिल्कुल नस्ते नाबूद कर दिया जाए, उसको संविधान से निकाल दिया जाए, और दूसरी तरफ पीडीपी है जिसका ये मानना है कि प्रदेश को और ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए और स्वायत्तता मिलनी चाहिए। तो ये जो विरोधाभास है, ये जो अंतर्द्वंद है, इसको ये कैसे सुलझाएंगे? और क्या आ, दो ऐसी पार्टियां जो विचारात्मक रूप से इतनी दूर हों, क्या वो जम्मू कश्मीर को एक स्थिर सरकार दे सकती हैं? ये बहुत ही एक गंभीर विषय है।
वहीं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं हमारे जम्मू संवाददाता आशीष कोहली। आशीष, आपसे जानना चाहेंगे कि जम्मू कश्मीर में अब सरकार बनाने की कवायद फिर थोड़ी तेज होती दिख रही है, तो क्या ताज़ा जानकारी है आपके पास?
जी दीपिका, मैं आपको बताना चाहूंगा कि अभी अभी हम बात करके आए हैं जो कि भाजपा से, इनको पहले इन्होंने चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट प्रोजेक्ट किया था, लेकिन जब कुछ पार्टीज की सीटें कम आई भाजपा की, तो अब इनकी जो पीडीपी से बातचीत चल रही है और अब इनको as a deputy chief minister project कर रहे हैं डॉक्टर निर्मल सिंह। हमने उनसे भी बात की, उनका भी यही कहना था कि हमारी जो बातचीत है काफी आगे तक पहुंच चुकी है और काफी स्मूथ बातचीत चल रही है और हम काफी पास हैं सरकार बनाने के। और इन्होंने हमें अनऑफिशियली ये भी बताया कि 20 तारीख तक जम्मू कश्मीर को एक स्थिर सरकार मिल जाएगी और हमारी पूरी कोशिश है कि हम 20 तक एक सरकार जो है जम्मू कश्मीर के लोगों को, जिनको काफी वेट है सरकार का, तो हम उनको एक स्थिर सरकार दें, जिसके साथ हमारी पीडीपी के साथ काफी अच्छी बातचीत चल रही है और कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तैयार किया जा रहा है, जिसके लिए काफी मीटिंग्स भी चल रही हैं भाजपा और पीडीपी के बीच में।
जी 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 आशीष, इस तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद। तो ये थे हमारे संवाददाता आशीष कोहली। तो आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में अब सरकार बनाने की कवायद फिर थोड़ी तेज होती दिख रही है। इस सिलसिले में आज जम्मू में भाजपा की बैठक हुई। माना जा रहा है कि अगले कुछ ही दिनों में भाजपा पीडीपी की साझा सरकार मुफ्ती मोहम्मद सईद के नेतृत्व में सत्ता संभाल सकती है। केंद्र ने उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों की दोबारा जांच के लिए गुरुवार को एसआईटी बना दी है। सूत्रों ने बताया कि गृह मंत्रालय ने छह माह में रिपोर्ट मांगी है। तीन सदस्यीय एसआईटी के प्रमुख होंगे प्रमोद अस्थाना। उन्नीस सौ छियासी बैच के आईपीएस अफसर अस्थाना मणिपुर त्रिपुर त्रिपुरा काडर के हैं। रिटायर्ड जिला एवं सत्र न्यायाधीश राकेश कपूर और दिल्ली पुलिस में एडिशनल डीसीपी कुमार ज्ञानेश इसके सदस्य होंगे। एसआईटी बनाने की सिफारिश सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस जीपी माथुर की अध्यक्षता वाली कमेटी ने पिछले महीने की थी। इन दंगों में 3000 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। जस्टिस नानावटी आयोग की सिफारिश पर सीबीआई ने 241 में से सिर्फ चार की दोबारा जाँच की थी। सिर्फ एक केस में पाँच लोगों को दोषी ठहराया गया था। भाजपा सभी 241 मामलों में दोबारा जाँच की मांग करती रही है। हालाँकि अभी यह साफ नहीं है कि एसआईटी कितने मामलों की जाँच करेगी।
तीस साल ऑलरेडी हो गए और तीस साल के बाद अगर फिर यही बात करनी है तो इसका मुझे नहीं लगता कोई कोई ज्यादा फायदा होने वाला है। अब सीधे जो दो केस जो पुलिस ने बंद कर दिए खुद ही और जिसको कोर्ट में भेजा ही नहीं, वो सारे के सारे केस सीधे रीओपन करके और उनके ऊपर दूसरी बार जाँच करने की जरूरत थी, जो कि ये पुलिस ऑफिसर्स की पूरी टीम जो दिल्ली से बाहर के पुलिस अफसर थे, जैसे कि kejriwal की सरकार ने ऑर्डर किया था, वो होते और वो सीधी जाके जाँच करते, इन्वेस्टिगेशन करते और कोर्ट में चार्जशीट फाइल करते, उस चीज का फायदा था।
अच्छा है, उसमें क्या दिक्कत है। उस दंगे में तो हम बहुत ज्यादा यहाँ से वहाँ बचाने में लगे रहे, तो इसलिए किसी अन्याय का भी, किसी अन्याय पे भी कोई कार्रवाई होती, लेकिन न्याय, न्याय जो है वो कई जगह मिलते ही नहीं है। तो ये चौरासी के दंगे जो है वो सही बात है।
केरल में चल रही राष्ट्रीय प्रतियोगिता में जम्मू कश्मीर की जिम्नास्टिक की टीम ने 3, 4 और 5 फरवरी को स्वर्ण पदक हासिल किया। गोल्ड मेडल के साथ जम्मू कश्मीर ने नेशनल में अपना खाता भी खोल लिया। जम्मू कश्मीर की टीम में मिताली डोगरा, पलक कौर, मृदुला गुप्ता और पवनदीप कौर ने शानदार प्रदर्शन करते हुए जम्मू कश्मीर के लिए स्वर्ण पदक जीता। वहीं महाराष्ट्र की टीम को दूसरा और Punjab को तीसरा स्थान हासिल हुआ है। वहीं विजेताओं के परिजनों में खुशी की लहर देखी जा रही है।
हमारी टीम ने फर्स्ट टाइम गोल्ड मेडल आया हमारा टीम का, जो आज तक कभी पहले नहीं आया, पहली बार आया इस बार। और मैं मेरे मैंने दो गोल्ड और एक सिल्वर लिया है।
हमने स्टेट को रिप्रेजेंट किया और हमारी स्टेट फर्स्ट आई, वो भी जिमनास्टिक्स में, तो बहुत अच्छा लगा। हमारी मेहनत रंग लाई, हमने इतने जो इतने महीनों से मेहनत कर रहे थे वो आज रंग लाई और हमें वो उसी मेहनत का ये फल मिला है।
बहुत गर्व हो रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है और काफ़ी हमको सपोर्ट मिला है। हमको हमारी जो जम्मू की गवर्नमेंट है, सबने बहुत हेल्प किया हमारे जम्मू में काफ़ी टैलेंट है, लेकिन कुछ पेरेंट्स होते हैं कि वो खाली बच्चों को स्टडी में स्टडी करो स्टडी करो, लेकिन मैं चाहती हूँ कि हर एक पेरेंट बच्चों को स्टडी में मत रखो और उनको बाहर की लाइफ भी दिखाओ, जैसे हम स्पोर्ट्स की लाइफ दिखाओ ज़रा उनको।
हिमाचल में एक ही दिन में स्वाइन फ्लू के दो मामले उजागर होने के बाद हड़कंप मच गया है। टांडा मेडिकल कॉलेज की दो छात्रों के blood sample report IGMC Shimla में पॉजिटिव पाए गए। वहीं प्रदेश में स्वाइन फ्लू का तीसरा मामला है और तीनों कांगड़ा के हैं। बताया जा रहा है कि मंगलवार रात को दोनों छात्रों की तबीयत बिगड़ गई थी। चेकअप के बाद ब्लड सैंपल शिमला भेजे गए। पुष्टि होने के बाद दोनों को आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया। दोनों का उपचार चल रहा है। स्वाइन फ्लू की पुष्टि के बाद डॉक्टरों और मरीजों में हड़कंप की स्थिति है। टांडा कॉलेज प्रशासन सतर्क हो गया है। संपर्क में आने वाले कुछ लोगों की जांच भी की जा रही है।
हमारे यहाँ पे तीन केस पॉजिटिव आए हैं और उनकी ट्रीटमेंट जो चली हुई है अभी वो स्वस्थ लाभ उनका स्वास्थ्य जो ठीक हो रहा है डे बाई डे अभी इम्प्रूवमेंट काफ़ी हो गई है। वो मेडिकल स्टूडेंट थे वो भी ठीक हो रहे हैं अभी इसी कॉलेज के।
इसी इसी कॉलेज तो कुछ डिटेक्ट हुआ कहाँ से ये वायरस उन तक पहुँचा कैसे?
नहीं वो तो अभी इस टीम में है अभी कहाँ से आई है लेकिन जो भी इनको सैंपल भेजे थे उसमें पॉजिटिव आया था तभी उनका इलाज शुरू कर दिया था। हमने मास्क वगैरह दिए हुए हैं वो लगा रहे हैं और प्रिवेंटिव मेजर जो होती है वो सारी कर रहे हैं जो होती है।
hindi समाचारों में अब तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।